तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallow star next in novel के एपिसोड नंबर 57 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लूफेंग ने ओरिजिनल चेस्टर को वहाँ पे ले आया होता है सेफली में, और वहाँ पे वो सारी चीज़ें बताने लगते हैं। अब यहाँ पे प्रीवियसली हमें बताया जाता है कि जब वो ओरिजिन एंसेस्टर की हेल्प करवाना चाहते थे तो उसने पहले कल्टीवेट किया, अपने आप को इनहेरिटेंस में ढाला, जिसके बाद वो ओरिजिन एंसेस्टर को प्राइमोडियल यूनिवर्स में मेमोरी स्टोन से उसको सारी चीज़ें भेजी। लेकिन जबकि यहाँ पे ओरिजिन कॉन्टिनेंट में वो दोनों एक साथ आ चुके हैं तो ओरिजिन एंसेस्टर पूरी तरह से सामने सामने रहकर सीख सकते हैं। लूफेंग कहते हैं कि युवा तुम यहाँ पे फ्रीली इनमें से किसी रिसोर्सेज को चूज कर सकते हैं। तो ओरिजिन एंसेस्टर कहते हैं कि यहाँ पे रिसोर्सेज को बहुत ही अच्छे से मैनेज करनी चाहिए क्योंकि फ्यूचर में ह्यूमन डिसेंडेंट भी यहाँ पे आने वाले हैं, जिसके कारण हमें यहाँ पे कई सारे ऑर्डिनरी इटर्नल ट्रू गॉड्स भी देखने को मिलेंगे। उन सबके लिए भी तो हमें यहाँ पे बचा कर रखना होगा। तो लूफेंग स्माइल करते हुए कहता है कि अभी देखा जाए तो बाकी ह्यूमंस कल्टीवेटर आएंगे, तब तक के लिए ट्रेजर्स काफ़ी हैं। और यहाँ पे लूफेंग जानता था कि उनके पास अभी बहुत सारी ट्रेजर्स पड़ी हुई है। और लूफेंग कहता है युवान अपनी कल्टीवेशन में टाइम लो, मुझे यहाँ पे बताना अगर आपको कुछ ज़रूरत होगी तो। तो ओरिजिन एंसेस्टर कहते हैं कि आगे बढ़ो, बिजी हो जाओ, मैं चाहता हूँ कि तुम अपने आप को बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बना लो। जिसके बाद लूफेंग वहाँ से निकल जाता है और अभी की फिलहाल ओरिजिन एंसेस्टर स्टार टावर में ही रहने वाले हैं। यहाँ पे लूफेंग ने अपनी कल्टीवेशन को इंटरप्ट नहीं किया हो, कल, किया होता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो अपने स्टडी को फिर से चालू कर देता है एट ट्रिबुलेशन डायग्राम लाइफ फॉर्म्स को लेकर, जहाँ पे लूफेंग उसके लाइफ एसेंस को समझने की कोशिश कर रहा होता है। लूफेंग जल्दबाजी नहीं करता क्योंकि यहाँ पे वो जानता था कि अभी उसके पास बहुत टाइम है, वो आराम से इन सबको सीख सकता है और लूफेंग कम्प्लीटली उसमें इमर्ज हो चुका होता है। लेकिन देखा जाए तो अभी के फ़िलहाल वो उसको पूरी तरह से नहीं सीख पाया होता है। यहाँ पे लूफेंग रिफ्लेक्ट करते हुए कहता है कि इनहेरिटेंस होना तो और भी आसान है, लेकिन उसको समझ पाना तो और भी मुश्किल हो जाता है। लूफेंग पूरी कोशिश कर रहा होता है और उसको समझने की। अब देखो यहाँ पे फिर से वो डाव वाली बात होने लगी, बकवास वाली, जिसको सुनकर आप बोर हो जाओगे। जहाँ पे वो सारी चीज़ें फिर से बताने लगता है कि कैसे कैसे क्या होता है, कैसे कैसे मास्टर किया जाता है, कैसे कैसे vast river, towering mountains, powerful curves बनते हैं, इन सब के बारे में उन्हें बताने लगता है। लूफेंग इन सब के बारे में सोचने लगता है और कहता है कि आखिरकार ये कैसे लाइफ स्ट्रक्चर है जो कि स्पिरिचुअली इतने पावरफुल होते हैं, जो कि god king level power house तक को भी बना देते हैं। अभी कि फिलहाल तो मैं गॉड किंग लेवल तक नहीं पहुंचा हूं, लेकिन उनकी पावर सच में कमाल की होती है। और कहता है कि मेरी जो ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक है वो केओस लेवल क्रिएचर्स पे डिपेंड करती है, जो कि उसको ट्रांसफॉर्म कर देती है। लेकिन इनहेरिटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे जिसका भी जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्गर स्पिरिचुअलिटी होगी वो उतना ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहलाएगा।
और वो अपने आप की स्पिरिचुअलिटी को इन्हेंस करने की सोचने लगता है। अब देखो फिर से बकवास की जाती है और तभी वहाँ पे लूफेंग इन सब के बारे में सोच रहा होता है कि तभी लूफेंग को मैसेज रिसीव होता है जो कहता है ब्रदर लू ही। अब लूफेंग पूरी तरह से सेक्लूजन में होता है, उसने पूरी तरह से आउटसाइड वर्ल्ड के आउटसाइड वर्ल्ड के बाहर का कनेक्शन कट कर दिया होता है। सिर्फ अभी के फिलहाल चुयू और ओरिजिन एंसेस्टर ही उससे रीच कर सकते हैं। और बात रही मोरोसा की, तो वो तो मेंटल कम्युनिकेशन कर ही सकता है। जिसके बाद चुयू कहते हैं कि ब्रदर लू है, यहाँ पे तुम्हें पता होना चाहिए कि अभी गेस्ट ऑफिशियल टोकन का टास्क भी आता है, यहाँ पे अभी कुछ टास्क आए हुए हैं। अब लूफेंग कहता है कि हाँ तुमने कही सही कहा, लेकिन अभी अच्छे टास्क नहीं है क्योंकि यहाँ पे अभी सिर्फ सिक्योरिटी की ही टास्क दी गई होती है। अब देखो जो सिक्योरिटी की टास्क होती है वो बहुत ही लंबा होता है, उसमें टास्क भी मेट्स भी अच्छे नहीं मिलते हैं। जिसके बाद चुयू हंसते हुए कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, जो टास्क हमें चाहिए वो हमें मिलता ही नहीं, लेकिन मैं तुम्हें एक टास्क को असाइन कर सकता हूँ, क्या तुम उसे एक्सेप्ट कर सकते हो? तो लूफेंग कहता है कि आखिर ये कैसा टास्क है। जिसके बाद वो कहता है कि तुम्हें चू कैपिटल्स के अंदर पेट्रोल ऑफिसर को लेकर सॉल्व करना है, जहाँ पे हमें तीन पेट्रोल ऑफिसर की ज़रूरत है और सभी केओस लेवल गेस्ट ऑफिसर होने चाहिए। अब देखो वो आगे बताता है कि इन रियलिटी देखा जाए तो चू कैपिटल्स के अंदर अपने मिलिट्री स्मॉल अफेयर्स होते हैं, मतलब कुछ कुछ बात होती है जिसको के लिए हमें यहाँ पे करना पड़ता है उन सारे बंदे को जो कि केओस लेवल पावर्स के रखते हैं, और हम उन्हें ऑफिशियल गेस्ट को ही बुलाकर इन सबको कर सकते हैं। जहाँ पे तुम अगर ऐसा करोगे तो तुम्हें वहाँ पे बहुत ज़्यादा मेरिट पॉइंट्स मिल सकते हैं। जिसके बाद वो लूफेंग को समझाते हैं। अब यहाँ पे लूफेंग कहता है कि क्या यहाँ पे कुछ और रिक्वायरमेंट्स है पेट्रोल ऑफिशियल बनकर, तो तो वो कहता है कि हाँ तुम्हें वहाँ पे गार्ड करना होगा, वहाँ पे तुम्हें हंड्रेड इपोज हंड्रेड इपोज मिलने वाले, हंड्रेड थाउजेंड इपोज मिलने वाले हैं जब तक तुम वहाँ गार्ड करोगे। जहाँ पे वो कहता है कि अगर तुम पेट्रोल ऑफिसर को लेकर गार्ड करोगे तो तुम्हें वहाँ पे कम से कम थाउजेंड डे तुम वहाँ से जा नहीं सकते हो। अगर एबसेंट हुए तो सिर्फ थाउजेंड डेज पे एक इपोज में सिर्फ थाउजेंड डेज ही गायब रह सकते हो। अगर तुम्हारे पास कोई ऑब्जेक्शन है तो मैं तुम्हें ये टास्क दे सकता हूँ। तो लूफेंग कहता है कि ठीक है, और वो भी एक्सेप्ट कर लेता है। अब देखो लूफेंग को कुछ नहीं करना था, बस वहाँ पे रहना था और लूफेंग का टास्क कंप्लीट हो जाता, अटैक होता तो सिर्फ उसको डिफेंड करना होता है। अब लूफेंग इसको नेचुरली एक्सेप्ट कर लेता है और टाइम पास होता है और दिखाया जाता है कि यहाँ पे हाफ इपोज ऐसे ही गुजर चुके होते हैं और उस टाइम में लूफेंग चू कैपिटल के पेट्रोल ऑफिसर में वहाँ पे रह रहा होता है और हमें चू कैपिटल्स के पवेलियन के पवेलियन के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लूफेंग और ओरिजिन एंसेस्टर एक दूसरे की तरफ फेस करके बैठे हुए होते हैं। जहाँ पे ओरिजिन एंसेस्टर सरप्राइज होते हुए कहते हैं कि ये वाइन तो सच में एक्सेप्शनल है, ये मेरे पूरे के पूरे गॉड बॉडी और सोल को नॉरिश कर रही है। और यहाँ पे सिर्फ एक कप पीने से ही ओरिजिन एंसेस्टर को ऐसा फील हो रहा था कि उनकी गॉड बॉडी स्ट्रांग हो चुकी है। तो लूफेंग एक्सप्लेन करते हुए कहता है कि इसे बैई वाइन कहा जाता है, जो कि किसी भी हंड्रेड केओस लेवल बीस्ट के ब्लड से एक्सट्रैक्ट किया जाता है और इसकी सिंगल पॉट की कीमत ही हंड्रेड यूनिवर्स सैंड्स होती हैं, जो कि बहुत महंगी होती हैं। और ये जानकर ओरिजिन एंसेस्टर भी एस्टोनिश हो जाते हैं, क्योंकि एक average true god, eternal true god इसको अफोर्ड भी नहीं कर सकता। अगर वो अपनी पूरी लाइफ सेविंग लगा दे फिर भी वो इसको अफोर्ड नहीं कर सकता है। और यहाँ पे हंड्रेड केओस लेवल बीस्ट की बात की जा रही होती है। अभी लूफेंग अगर इटर्नल ट्रू गॉड होता तो वो भी शायद अभी अफोर्ड करने से इसके बारे में सोचता है। तो लूफेंग एक्सप्लेन करते हुए कहता है कि ये कुछ भी नहीं है, यहाँ पे मैं केओस लेवल का बंदा बन चुका हूँ, तो ये सब मेरे लिए अब छोटी बात हो चुकी है। वो सारी चीज़ें बताने लगता है। जिसके बाद वो ऐसे ही बात करने लगते हैं, लेकिन तभी वहाँ पे लूफेंग को एक और न्यूज़ आती है जो कहती है कि ब्रदर लू है, मेरे पास फिर से एक टास्क है जो कि तुम्हें इसके इसके कारण तुम्हें सिटी को लीव करके जाना होगा। तो लूफेंग उससे पूछता है कि कैसा टास्क, जहाँ पे वो कहता है कि मैं तुम्हें डिटेल भेजता हूँ, तुम ये देख सकते हो, इस टास्क को करने पे तुम्हें टेन थाउजेंड मेरिट पॉइंट्स मिलेंगे और मैंने ये तुम्हारे लिए ही खोजा और मैंने इसको ले लिया, इसको देखो, अगर तुम चाहो तो इसको एक्सेप्ट कर सकते हो। जिसके बाद इन्फॉर्मेशन चली जाती है। यहाँ पे इंफॉर्मेशन को लूफेंग पढ़ने लगता है, जिसमें लिखा होता है कि कियानचोंग केओस स्टेट में यानफेंग किंगडम मौजूद है, जो कि एक ऑर्डिनरी टियानक्यू सिटी में से एक है। लेकिन देखा जाए तो उस सिटी में टियानक्यू स्टोन एसेंस पाए जाते हैं, लेकिन इस रिसेंट इपोज में टियानक्यू स्टोन एसेंस की प्रोडक्शन बहुत ही घट चुकी है, क्योंकि वहाँ पे कई सारे माइनर्स मारे जा चुके हैं और dozens of eternal true gods भी मार दिए गए हैं। और हमें सस्पेक्ट है कि वहाँ पे कोई केओस वेलम का बंदा सीक्रेटली टियानक्यू स्टोन एसेंस को चोरी कर रहा है। आपको वहाँ पे जाके चोर के बारे में पता लगाना है। अगर आपने पता लगा दिया उसके आइडेंटिटी के बारे में तो आपको टेन थाउजेंड मेरिट्स पॉइंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर उसको जिंदा पकड़ा गया तो उसे फाइव थाउजेंड मेरिट्स पॉइंट्स को भी पता लगाया जा सकता है। तो लुफेंग यहाँ पे समझ जाता है कि उसे सिर्फ करना है तो चोर के आइडेंटिटी के बारे में रिवील करना है। यहाँ पे देखा जाए तो एक चोर के आइडेंटिटी को रिवील करना है सबसे बड़ी प्रायोरिटी होता है। उसको कैप्चर कर पाना तो आसान होता है, लेकिन आइडेंटिटी ही मेन होती है। आइडेंटिटी पता चल गया तो उसके हर एक चीज़ के बारे में उसके जन्म कुंडली तक को निकाला जा सकता है। अब लूफेंग टियानक्यू स्टोन के बारे में जानता है, वो ये समझ पाता है कि टियानक्यू स्टोन एसेंस यानफेंग किंगडम के लिए बहुत ही एक्सट्रीमली है, क्योंकि ये कल्टीवेटर रिसोर्सेज कल्टीवेशन रिसोर्सेज की तरह देखा जाता है और ये बहुत ही वैल्यूबल होती है। अब लूफेंग भी कहता है ठीक है मैं इस टास्क को ले लेता हूँ। जिसके बाद चुयू कहता है ठीक है मैं तुम्हारी इन सारी इंटेलिजेंस को भेज देता हूँ ताकि तुम इन सबको पढ़कर समझ पाओ कि अभी वहाँ कैसा हाल चल रहा है। अब यहाँ पे केओस क्रिएचर को कैप्चर तो नहीं किया गया था क्योंकि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग था। अब यहाँ पे लूफेंग उन सब के बारे में जानने लगता है और लूफेंग कहता है कि यहाँ पे उन सबको करना। अब देखो वहाँ पे बात हो रही होती है कि तभी लूफेंग यहाँ पे उससे कहता है कि वैसे ब्रदर चूहे क्या तुम मेरी कुछ मदद करोगे, मुझे यहाँ पे कुछ केओस लेवल केओस लेवल केओस क्रिएचर की बॉडी पार्ट्स चाहिए थी। तो ये जानकर वो पूरी तरह से हैरान हो जाता है और कहता है केओस क्रिएचर अगर तुम बात कर रहे हो किसी एग्जॉटिक बीस्ट के बारे में तो वो यहाँ पे हर जगह मौजूद है, यानफेंग किंगडम में आराम से तुम इसको बाई कर सकते हो। लेकिन बात रही केओस क्रिएचर की तो यहाँ पे उनके पास केओस रेलम की स्ट्रेन होती है और मैं जितना जानता हूँ कि उनकी संख्या बहुत ज़्यादा कम होती है, यहाँ पर दस से भी ज़्यादा कम होती है इस पूरे की पूरे गॉड किंग्स में। तो यहाँ पे लूफेंग कहता है कि मुझे उसकी पूरी बॉडी नहीं बस उसके पार्ट्स की ज़रूरत है। तो चुयू जानकर थोड़ा सा राहत महसूस करता है और वो कहता है कि अगर कुछ बॉडी पार्ट्स की ज़रूरत है तो मैं उसको अरेंज कर सकता हूँ, लेकिन इसमें टाइम लगेगा और मैं भी श्योर नहीं हूँ कि किस किस गॉड किंग्स के पास उस क्रिएचर के पार्ट्स हो गए। तो लूफेंग कहता है कि ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और मैं तुम पे यहाँ पे निर्भर करता हूँ। तो ये जानकर वो भी हैरान हो जाता है कि क्या ये तुम्हारे इंपॉर्टेंट है और कहता है ठीक है चिंता मत करो, ये सिर्फ बॉडी पार्ट्स है, मैं तुम्हारे लिए ज़रूर ढूंढ लाऊंगा। तो लूफेंग कहता है ठीक है। अब यहाँ पे लूफेंग साइलेंट लूफेंग निकल पड़ता है ताकि वो वहाँ पे क्योंचिंग केओस स्टेट में इन्वेस्टिगेट कर सके। अब देखो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि केओटिक क्रिएचर की बॉडी पार्ट्स को मिल पाना इतना ज़्यादा मुश्किल क्यों है। देखो किसी भी केओस लेवल बंदे होते हैं ना, उसको मारने पे उसकी पूरी बॉडी एनिहिलेट हो जाती है। जैसे इटर्नल ट्रू में लूफेंग ने सबको मारा होता है तो उसकी बॉडी बच जाती है, लेकिन किसी केओस क्रिएचर को मारने के साथ देखा जाए तो उसकी बॉडी भी डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसके कारण उसकी बॉडी का मिल पाना बहुत ही मुश्किल होता है। उसकी बॉडी को लेने का सिर्फ एक ही रास्ता है, हमें उसके सोल को डिस्ट्रॉय कर देना है, उसके रीइंकार्नेशन टेक्निक या फिर किसी और टेक्निक को यूज़ करने से पहले ही। और यहाँ पे देखा जाए तो लूफेंग को इसमें प्रॉब्लम भी होती है, लेकिन क्या करें लूफेंग पावरफुल है, वो अपनी सोल टेक्निक के अटैक्स को जानता है और लूफेंग ऐसे ही सबको मारने भी वाला है ताकि वो मोरोसा के लिए भी खाने के लिए जुगाड़ लगा सके। यानफेंग किंगडम क्योंचिंग केओस स्टेट में लूफेंग उस जगह पे आ चुका होता है और लूफेंग सीधे माइनिंग एरिया की तरफ जाने लगता है। अब लूफेंग अपने गैलेक्सी ट्रांसफॉर्मेशन को यूज करके वहां पे जा रहा होता है, जिसके कारण उसकी स्पीड हर एक चीज़ बढ़ चुकी होती है। ये उसकी स्टेल ट्रांसफॉर्मेशन में से एक होती है जो कि लूफेंग ने स्पेशली 108 ट्रिलियन ड्रॉप्स को मिलाने के बाद की होती है। और जबकि लूफेंग के उस लेवल में पहुंच चुका है तो उसकी स्पीड सिग्निफिकेंटली बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। लूफेंग इन सब के बारे में सोचने लगता है कि वो एनिमी कौन हो सकता है, वो किसी केओस लेवल का ही बंदा होगा, लेकिन लूफेंग ज़्यादा नहीं सोचता और लूफेंग अपने रास्ते जानता था कि उसे कैसे इन सबको निपटाना है। लूफेंग आगे बढ़ने लगता है और अब फिर लूफेंग देखता है कि टियानक्यू माइनिंग एरिया लगभग 800 बिलियन किलोमीटर्स में फैली हुई है और लूफेंग का जो गैलेक्सी होता है, गैलेक्सी ट्रांसफॉर्मेशन, वो इस पूरे 800 बिलियन किलोमीटर्स में आराम में आराम से घेरा लगा सकता है, मतलब वहाँ पे नज़र बनाए रख सकता है, वो जान सकता है कि कहाँ क्या हो रहा है। अब लूफेंग इन सबको देख पाता है। अब देखो वहाँ भी फॉर्मेशन लगी हुई थी जो कि किसी के फंक्शन को बहुत ही स्लो कर देता है, लेकिन लूफेंग ये महसूस कर पा रहा था कि वहाँ पे हेवंस और अर्थ की पावर बहुत ज़्यादा होती है और इसी कारण तो टियानकू स्टोन्स को निकाल जाए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल्स होती है। और लूफेंग कहता है कि यहाँ पे मैंने ये जाना है कि यहाँ पे कई सारे माइनर्स अंदर ही मारे गए हैं और ये ज़रूर उसी बंदे ने किया है। और वो कहता है चलो मेरे लिए अच्छा लक होगा कि वो मुझे जल्दी मिल जाए। और लूफेंग यहाँ पे ऑर्डर कर, और लूफेंग वहाँ पे आगे बढ़ता है। हमें यहाँ पे माइनिंग टीम को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पे माइन कर रहे होते हैं, जहाँ पे वो माइनिंग करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं। टीम लीडर सबको ऑर्डर करते हैं कि तुम सबको संभल के रहना चाहिए क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे मारे गए हैं कुछ माइनिंग जो कि इटर्नल ट्रू गॉड्स थे। अब देखो यहाँ पे लगभग three hundred three thousand billion kilometres के सरफेस के अंदर जाके उन्हें माइन करना पड़ता है। और यहाँ के माइनिंग के बंदे भी कोई छोटे मोटे नहीं बल्कि इटर्नल ट्रू गॉड्स के बंदे थे। देख रहे हो किस हद तक यहाँ चल रहा है, इटर्नल ट्रू गॉड्स वाले बंदों से यहाँ पे माइनिंग करवाई जा रही है, खदानों में काम करवाए जा रहे हैं। अब तुम क्या ही कर सकते हो, यहाँ पे पावर लेवल ही अलग लेवल का होता है। यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो लोग आगे बढ़ने लगते हैं ताकि वो ये जान, ताकि वो वहाँ भी एक्सट्रैक्शन कर सके। वो लोग यहाँ पे आराम से कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ पे धमाका हो जाता है। वहाँ पे दिखाया जाता है कि वहाँ का टनल कोलैप्स होने लगता है। ये देखकर वो लोग यहाँ पे पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं और जिसको जानकर टीम लीडर अलार्म बजाता है कि यहाँ जल्दी करो, यहाँ पे इमरजेंसी आई है। अब देखो सब सारे माइनर्स के पास अपनी कम्युनिकेशन टोकन्स होती हैं ताकि वो वहाँ पे बात कर सके एक दूसरे से। अब लूफेंग वहाँ पे सब चीज़ को कैरी कर रहा होता है और तभी लूफेंग को भी पता चल जाता है कि यहाँ पे कोई आ चुका है जो कि यहाँ पे चोरी करने के लिए आया होता है और कहता है मेरे आंखों के सामने चोरी करना, तुम ऐसा कर भी कैसे सकते हो। और वहाँ पे वो उधर जाने लगता है ताकि वो लूफेंग उसे पकड़ सके। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक सच में बंदा होता है जो कि वहाँ पे चोरी कर रहा होता है, लेकिन उसकी स्टीलिंग टेक्निक और जो हाइडिंग टेक्निक होती है वो सच में लाजवाब होती है। तो इसी के साथ हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे लूफेंग को जो कि कैसे उस चोर को पकड़ता है, इसी को पकड़ने के साथ कैसे लूफेंग एक बहुत बड़े बंदे के साथ पंगा ले बैठता है। लूफेंग इतना पावरफुल था, मतलब लूफेंग को घंटा फर्क नहीं पड़ता कि गॉड किंग आकर भी उसे डराए। और लूफेंग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे कि लूफेंग उसे कैसे पकड़ता है। तब तक के लिए बाय।